एक बार एक हरे भरे जंगल में जानवरों का एक समूह रहता था जो हमेशा सद्भाव में रहते थे। एक दिन उन्होंने जंगल के बीचों बीच एक जादूई सुनहरे पेड की खोज की यहाँ पेड अद्वितिय था क्योंकि इसके सुनहरे फलों में उन्हें खाने वाले क इच्छा पूरी करने की शक्ती थी जादूई पेड़ के बारे में बात दूर दूर तक फैल गई Animated Kids Story वीडियो बनाने के बारे में मैंने चैनल पे पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया है और यही नहीं इस वीडियो में हम अपनी images को पहले 3D वीडियो में बदलेंगे उसके बाद हम अपनी Kids Animated Story बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को अपनी Animated Kids Story बनाने के लिए पहले हमें चाहिए इस्टोरी लेनी के लिए हम इस्तेमाल करेंगे चैज जी पीटी का तो हमें जिस तरीकी भी अपनी इस्टोरी चाहिए हम यहाँ पर टाइप करेंगे तो अभी मैंने यहाँ पर लिखा है अब हमारी इस्टोरी आपे जनरेट होना सुरू हो जाएगी अभी हमारी इस्टोरी है इंगलिस में जनरेट हो रही है लेकिन मैंने आपको बताया है कि हम अपनी इस्टोरी को इस बार हिंदी में बनाएंगे तो हम अपनी इस इंगलिस इस्टोरी को हिंदी में टांसलेट क को देख सकते हैं उससे आप आसानी से अपने लियोनाड़ो डोटाई को चलाना सीख जाएंगे अब देखो यहां पर ईङाई इमेज जननेशन पर हम आएंगे अब हमें अपनी स्टोरी के लिए उस्ट करना तो हमारी images यहां पर celebrate होना सुरू हो जाएगी हमारे पहले पेरागराप की जो इमेजेस हैँ वह यहां पर generate हो गई हैं अब हमें दूसरा, यहां पर पेरागराप पर लेना है vapies company झाल लेते हैं और यहां पर लाक करके इसे को जननेट कर लेंगे इसी तरीके से हमें one by one सभी पैरागिराप की images को जननेट कर लेना जितने भी आपके पैरागिराप होंगे सभी की आपको इसी तरीके से images जननेट कर लेना है जब आपकी images जननेट हो वो इस जनरेट करने के लिए हम इस्तमाल करेंगे TTS-free.com का और यह पहली वेबसाइट है text to speech हमें इस पर क्लिक कर देना है हमारे सामने कुछ इस तरह का interface open होगा अब यहाँ पर देखो आपको अपना जो script है वो यहाँ पर डालने अब मेल की वोईस में श्टोरी बनानी है तो आप मधूर को select कर लेंगे अगर आपको female की वोईस में story बनाना है तो आप शवरा को select कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से अपना यह पीछ है और यहाँ से हम इसे English से Hindi कर लेते हैं और अपने पैरागर आपको हम यहाँ पर copy करते हैं तो उसके बाद जो है अब यह हिंदी में हमारी story आ गई है हम इसे इस तरीके से यहाँ से copy कर लेते हैं और text to speech वाले website पर आते हैं और इसे हम यहाँ पर paste कर देते हैं उसके बाद देखो आपको यहाँ पर option दिखाए देरा convert now का हम convert now पे click कर देंगे तो हमारी जो यह वह इसे यहाँ पर generate होना सुरू हो जाएगी अब हमारी जो story है वह यहाँ पर generate हो गई है अब यहाँ से सुनना चाते हैं तो आप यहाँ खरे भरे जंगल में और हमें यहाँ पर यह download MP3 का option मिला है हम download MP3 पर click कर देंगे उसके बाद हमारे सामन लेना है वापिस Google Translate में आएंगे और यहां से हमें इसे हिंदी में कर लेते हैं और इसी तरीके से कोपी कर लेते हैं वापिस text to speech पर आएंगे और यहाँ पर हम इसे paste कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर convert now पर click कर देंगे जादूई पेर्ट के बारे अब हमारी यह दूस आएंगे text to speech पे और अपने तीसरे paragraph को हम यहाँ पर paste कर देंगे उसके बाद convert now पर click कर देंगे तो इसी तरीके से आपको अपने सभी paragraph को English से हिंदी में translate कर लेना है और text to speech में आके अपनी voice आपको generate कर लेनी है और download आपको कर लेना है अब हमारे पास animated story वीडियो बनाने के लिए हमारे पास story भी आ गई है images आ गई है और हमने अपनी story के लिए voice भी generate कर ली है लेकिन अभी हम अपनी story को और interesting बनाएंगे तो इसके लिए हम अपनी images को 3D वीडियो में बदलेंगे तो इसके लिए हम एक website का इस्तेमाल करेंगे जिसका नाम है liapix.com इस website के बारे में भ आके इस वीडियो को देख सकते हैं और liapix के बारे में विश्तार से जान सकते हैं liapix open होने के बाद हमारे सामने कुछ इसतरे का interface open होगा अब यहाँ पर देखो option है पिलस का हम पिलस पे click करेंगे उसके बाद हमने जो अपनी image यहाँ पर generate करी थी download करी थी उस image को हम यहाँ लेंगे तो one by one हम अपनी image को ले लेते हैं तो अब हमारी image यहाँ पर यह upload होना शुरू हो गई है अब हमारी यह जो image है इसमें 3D look आ गया है अब यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे options मिलते हैं अगर आप इसमें कुछ changes करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप यहाँ पे changes ले करके आएंगे उसके बाद हमारे सामने हमारी जो images है वह यहाँ 3D वीडियो में convert हो जाएगी उसके बाद हमें यह download करना है download करने के लिए शेयर का हम यहाँ share पर किलिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने option आ जाएगे डाउनलोड करने के यहाँ पर अलग-अलग option है हम यह इसे MP4 में download करेंगे तो यहाँ MP4 पर किलिक कर देते हैं उसके बाद यह share का option है share पर किलिक कर देंगे उसके बाद हमारी जो वीडियो है यह हमारे computer की gallery में save हो गई है इसी तरीके से हमें one by one अपनी सारी images को यहाँ पर 3D वीडियो में convert कर लेना है तो मैं जल्दी-जल्दी क convert कर लिया है इसी तरीके से आपको भी अपनी सारी images को 3D वीडियो में convert कर लेना है उसके बाद हमें चलना है editor में आप किसी बेटिटर का इस्तमाल कर सकते हैं काइन इन वीडियो को और इन वोईस को यहाँ पर एड़ेट कर लेना है तो पहली सीन के अनुसार हम अपनी इस वीडियो को यहाँ पर लेकर के आते हैं और उसके बाद हम अपनी वोईस को यहाँ पर लेकर आते हैं option मिलेगा इसी तरीके से हमें अपने दूसरे scene को लेकर कर आना है और दूसरे scene के अनुसार अपनी जो audio है हम audio को यहाँ पर लेकर आएंगे इसी तरीके से हमें इसे भी duplicate कर लेना duplicate करकर के आपको इसी तरीके से अपनी audio के अनुसार अपनी वीडियो को एडिक्ट कर लेना है मैं जल्दी जल्दी यहाँ पर कर लेता हूँ अब हमारी के अनुसार हमारी वीडियो और वह इस हैं पर एडिक्राइश्ट हो गई है now aup को अपनी इस small background music से ले सकते हैं एगर आपको कोई टांजेस्चन देना है तो आप यहां पे टांजेस्चन भी दे सकते हैं अधर्वाई इसमें टांजेस्चन देनी की कोई जरूत है नहीं क्यूखे हमने जो है अपनी इमेज़स को ओलेडी ठीडी वीडियों में तबदिल कर लिया है एक वार मैं आपको इसे यहां पे पि पहले था क्योंकि इसके सुन्हरे फ़लों में उन्हें खाने वाले की इच्छा पूरी करने की शक्ती थी के जादूई पेड़ के यहां से हमारी वीडियो हमारे computer की गैलरी में चेव होती चली जाएगी तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक इनिमेटिड की स्टोरी बना सकते हैं उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पशंद आया होगा अगर वीडियो आपको पशंद आया तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए अभी तक के लिए नमस्तार जैहिं जवारत